राम राम मिर किसम भायो विकास सर्मा का भारत के सभी किसान भायो को राम राम मिर किसम भायो आप देख रहे हो एगरो फार्मिंग इंडिया चैनल और यह चैनल भारत के सभी किसान भायो की आवाज का चैनल है यह सत्य की आवाज का चैनल है मिर किसम भायो किसम भायो आप से यूदन है कि इस चैनल को आप लाइक शेर सब्सक्राइब जुरूब ले आज हम बात करने वाले खेती बाड़ेगी खेती बड़े के अंदर विशेर रहेगा कि गर्मी के मौसम के अंदर खेरी की पसल किसी तरह से करी जाती है जो आज हमारे पास में जो क्यों तीन युवा कि किसान एक आधुनिक टेक्नोलोजी के आधार पर यह खेती करते हैं और बहुत ही विक्षित किसान है यह राजस्तान जेपुर से हैं यह किसान तो सबसे पहले यह जो खेत देख रहे हो आप यह खीरी की पसल है यह देख लिए अप्रेल का मेना चल रहा है और टेंप्रेजर किस तरह से खीरे की पसल कर रहें है और इसी प्रकार से में खिसान भाईयों से मिलाता हूं आपका नाम इनका प्रदान प्रदान जी है इनका नाम नाम परदान अगर आपके भी घर में को कोई बच्चा जनम ले रहा है तो उसका नाम शरपंज रख दीजिए यह मुक्हे मं नाम अच्छा लागा तो परदान आप इसलिए रखा गया है मैं मजा करां फोड़ो में किसाम भाई हो और आपका नाम सुरेश्यादू सुरेश्यादू यह तेनों किसानों का जो तकनिक है मेरे को बहुत अच्छी लगी और यह समय से में थोड़ा बहुत गाइड लाइन मेर अच्छी लगा रही है साइड के अंदर यह नों ने खीरे लगा रहे हैं और आज समय क्या हो गया आज 25 अपरेल 2020 2020 तो यह खीरे के पसल आप गर्मी के अंदर किस तरह से लेगा किन-किन बातों को ध्यान रखते हो आप एक तो साथ टेम प्रेजर के दिन इसमें किस ट्राइ एक तो लीब माइन एक जड़ के अंदर जडगाट की सिकाहइद रहती है। इन इनमें फिर दर्रामा द्रामा आता है उससे तो जड़ाट की तोड़ी शिकाहिद कम रहती है और लिब माइनर में भी जडल रूख करते हैं और आपसे हमेसा इसा मिसा था लै। लेत earnest अभी 15-16 के असपास की रेटे तो जो लोगडाउन की वजए से रहें नहीं तो ग्रीन नेश्ल वाला किराए इसकी नाजय कमपनी का 55 यहीं कुछ आता है इसका नमब्र हम आजया कहें, तो इसे बाजार विक ने में आसानी चैसे रहता है और जल्दी से बिख जाता है और अच्छी रेट पर अच्छा मुनाफ़त रहता है, विस्वार किसा भए हो इसको ध् अगर इस तरह का अगर आपके पास यह तो द्यान रखे और बोरों की तरफ द्यान दे और एम्मिनो एसिड की तरफ भी द्यान दे यह तो और हमने बहुत काफी सुधार करिए इस पसल के अंदर तो यह हमने बता दिया है और दूसरी बात बता है विकल्व क्या है कि इसके अंदर नमी चाहिए जो खेले की पसल है तो क्या है हाई टेंपरेजर के अंदर इसके फलोर जणनी की सिकाइद रहती है तो हो सके उतना खुला पाने भी एक बार चलाए बेडों के बीच के अंदर जिसके टेंपरेजर थोड़ा अनुकल रहें तो ऐसे ही और दूसरी बात एक और बताना सहूंगा इनकी जो विनोजी की टेकनिकल है वह देखो साइड के इन्होंने हजारे फूल लगा रखे और हजारे के फूलों इसलिए लगा रखें कि जो को तितली बगरा है तो इस खी हेरे की ना बेट के और पूल भी बेढ़ जाती है जिसके है कर यह का आने हैं लूले लंगड़े कम होते है और खराब कम होते हैं यह और इनकी जो तकनिक ए एक इस पिसल देखिए अग्या भी उगा रिखिया है एजरे की भसल पास में अपना फूल देख रहे हो वैट वड तो ये मिश्त्रित खेति करते हैं थोड़ी थोड़ी सभी सब्सक्राइब लगाते हैं तो यह बहुत ही मोटा मुनाफ़ा कमाते हैं इसलिए तो आज का भारत का जो युवक इसान है वह धीर जागरत हो रहा हैं और खेती की तरप तौर घ्रे अकृशित भी हो रहा है तो मेरा सुजाव यह है कि जैसे विनोजी खेती कर रहे हैं तो इनका एक बार कोपी करें कोपी करके खेती करें आपको फायदा जरू मिलेगा तो धन्यवाद मेरे किसाम भाई हो अगला वीडियो फिर में आप लोगों के लिए लिक रहा हूंगा आप मेरे इस वीडियो को ला पात्रम